Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और react material UI के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं बेसिकली switch की। Switch कैसे यूज़ करते हैं, कैसे इसकी वैल्यू गेट करेंगे, इवेंट एंड ऑल। सबसे पहले देखते हैं Switch दिखता कैसा है। तो ऐसा दिखता है ऑन कंडीशन में और ऐसा दिखता है ऑफ कंडीशन के अंदर। इसकी वैल्यू हमेशा ट्रू और फॉल्स रहती है, बुलियन वैल्यू रहती है इसकी। और आजकल के दिन में बहुत ज़्यादा यूज़ करा जाता है, पहले इसको बहुत कम यूज़ करा जाता था। आजकल के बाद आजकल में जब भी हम यहाँ पे दो वैल्यू यूज़ करनी होती हैं, चाहे वो चेक बॉक्स के लिए हो या फिर वो आप कह सकते हो रेडियो बटन के लिए, तो उसकी जगह पे इसका ज़्यादा यूज़ करा जाता है। सो, सबसे पहले इसके पॉइंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसको इंपोर्ट करेंगे, इसके colours and look and feel change करने की कोशिश करेंगे, कैसे वो कर सकते हैं without C S S, only props के साथ में। Size देखेंगे कैसे चेंज कर सकते हैं और OnChange event देखेंगे और उसकी वैल्यू कैसे गेट कर सकते हैं, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। ऐप डॉट जे एस में ओपन करूँगा और सबसे पहले मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। तो just write here import something from, और यहाँ पे हम लिखते हैं हमारे पैकेज का नाम which is material UI package, right. और यहाँ से मैं Switch इंपोर्ट करता हूँ। सो, अब मैं Switch को सिंपली यूज़ कर सकता हूँ और जैसे मैं यूज़ करूँगा कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं इसके अंदर पैकेज वगैरह कुछ पास, प्रॉप्स वगैरह पास करूँ बाय डिफ़ॉल्ट। अगर मैं नहीं भी करूँगा तो भी मुझे बाय डिफ़ॉल्ट ये ओके। सो एक्चुअली हमें इसको ब्रैकेट के अंदर लेना पड़ेगा इस तरीके से, राइट। सो ये आप देख सकते हो Switch दिख गया है। जैसे हम इसको ऑन करते हैं तो ये हमें रेड कलर के अंदर यानी कि सेकेंडरी कलर में दिखाई देता है। तो इसमें प्राइमरी कलर कैसे यूज़ कर सकते हैं, सो उसके लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा कलर। और यहाँ से आप देख सकते हो तीन कलर होते हैं, डिफ़ॉल्ट क्योंकि सेकेंडरी ही है, और सेकेंडरी और प्राइमरी। मैं प्राइमरी करूँगा तो आपको ये ब्लू कलर दिखेगा। ग्रेट, ऑलराइट। तो इसका हम एक Size भी चेंज कर सकते हैं। इनको मैं हर एक प्रॉप्स को नेक्स्ट लाइन के अंदर लेता हूँ और लेट्स से मैं इसका Size देता हूँ। यहाँ पे जब Size प्रॉपर्टी लूँगा तो आपको यहाँ पे दिखेगी थोड़ी अजीब चीज़ दिखेगी कि ये दो ही Size को सपोर्ट करता है, मीडियम और स्मॉल। जो मीडियम है हमारा, वो हमारा जो करंट Size है वो मीडियम ही होता है, राइट। इसको कुछ लोग नॉर्मल भी बोलते हैं, राइट। और लेट्स से हमको स्मॉल Size यूज़ करना है, सो हम यहाँ पे लिख देंगे स्मॉल। यहाँ पे लार्ज कोई भी Size नहीं होता, स्मॉल या फिर मीडियम ही होता है, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्मॉल हो गया, परफेक्ट। Then इसके बाद में कुछ और कि इसके ऊपर OnChange event कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो OnChange event आप चाहो तो इस तरीके से यूज़ कर सकते हो, onChange। और OnChange के अंदर कोई भी एक फंक्शन यूज़ कर सकते हो। लेट्स से मैं लिखता हूँ यहाँ पे get value, राइट। और यहाँ से मैं कंसोल, सॉरी इसको मैं डिफाइन करूँगा get value को। सो जहाँ पे कॉन्स्ट लूँगा एक और उसका नाम रखूँगा get value, और ये बेसिकली एक अपने आप में एक एरे फंक्शन को स्टोर करेगा, right. So console dot warn, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ Function called, right. So अब देखते हैं कुछ चेंज करके इसके ऊपर। जैसे मैं चेंज करता हूँ तो आप देख सकते हो कि फंक्शन कॉल्ड वाला जो वॉन है वो बढ़ता जा रहा है। ग्रेट, ऑल राइट। सो अब मैं इसके अंदर इसकी वैल्यू कैसे गेट कर सकता हूँ? इसके अंदर दो पैरामीटर होते हैं, एक होता है इवेंट, तो आप इवेंट के थ्रू भी इसकी वैल्यू गेट कर सकते हो चाहो तो, बट मैं प्रेफर करूंगा कि सेकंड वैल्यू यूज़ करो क्योंकि इसके अंदर आपको event dot target dot value लेना पड़ेगा। मैं सेकंड वैल्यू प्रेफर करूंगा वेल, राइट, और डायरेक्टली आप यहाँ पे इसको वेल दो और अब देखते हैं इसके अंदर जैसे मैं इसको ट्रू करता हूँ, देख सकते हो आप इसकी ट्रू एंड फॉल्स वैल्यू हमें मिल जा रही है, राइट। सो इस तरीके से हम इसकी वैल्यू भी गेट कर सकते हैं। सो ये बहुत ही छोटा tutorial था और switch के लिए और I think काफ़ी यूज़फुल रहा होगा आपके लिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए यार। मैं देखता हूँ बहुत लोग वीडियो को तो देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं और ना ही बेसिकली वीडियो को लाइक करते हैं, ना ही कमेंट करते हैं। So we are always waiting for you for your comments and subscription and all. So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा।